हलो बच्चो क्या हाल चाल कैसे हो आप सेब मज़ते गदम I hope सारे मज़ती होंगे तो बच्चो आज हम हेलो एरीन बनाने की विदिया स्टार्ट करेंगे और आज के लेक्चर में हम हेलो एरिन बनाने की सेंड मायर अबिक्रिया और इसकी पूरी क्रिया विद्धी पढ़ेंगे तो लेक्चर बहुत इंपोर्टेंट है ध्यान से समझियेगा और आप कोपी पैन उठा लो ताकि आप इसके प्रोपर नोट्स त्यार कर सको तो बच्चो लेक्चर स्टार्ट करते हैं मैं हूँ रगवीड सिंग करनावत और आप देख रहे हो आरेस करनावत टूटोरियल्स तो बच्चो सेंड मायर अबिक्रिया में सबसे पहले बात आती है कि हम क्रिया कारक क्या यूज करें तो बतो इसमें क्रियाकारक होता है डाई एजोनियम लवड अब चो डाई एजो गूरूप का मतलब है कि दो नाइट्रोजन ठीक ना अब जब को दो नाइट्रोजन किसी के साथ लगे वे हैं तब भी वो डाई एजो है अद्रमाज तो ये नाइट्रोजन गेस है ठीक ना कि दो nitrogen किसी के साथ लगे वे हैं, तो वो di-ego group है, अधडरवाज तो ये क्या है, nitrogen gas है, और di-ego तो ये हो गया, niam का मतलब, कि nitrogen पर क्या होगा, plus charge होगा, तो di-e submarine का मतलब तो समझे, और laban का मतलब क्या है, laban का मतलब है, कि कोई रिनाइन भी साथ मी होगा ठीक है अब रिनाइन में देखो हैलाइड भी हो सकते हैं सलफेट भी हो सकते हैं ठीक है ना नाइटरेट भी हो सकते हैं ठीक है तो हम यहाँ पर हैलो एरीन बना रहे है तो हमें हैलोजन से यह कहने का मतलब यहाँ पर क्या होगा हैलाइड होगा तो हैलाइड में हम कलोराइड मांनेते हैं ठीक है बच्चो अब देखो डाइजोनियम लवन होता है दो परकार का एक तो एलकिल डाइजोनियम लवन कहने का मतलब एलकिल समूह जुड़ा होगा एक होता है Eril Di-Azonium 11 कहने का मतलब Eril Sumo यानि कि Aromatic Sumo है जुड़ा होगा तो Aromatic में हम Benzen मानते हैं क्या मानते हैं Benzen ठीक है बच्चो तो यह यहाँ पर Benzen हो गई ठीक है तो यह अपना हो गया Benzen Di-Azonium 11 तो बच्चो सेंड मायर अभिक्रिया करने से पहले जो इस पर बहुत बड़ा क्यों सनाता है वो आपको पहले बताता हूँ कि सेंड मायर अभिक्रिया द्वारा हम हेलो एरीन ही क्यों बनाते हैं ठीक है ना सेंड मायर अभिक्रिया द्वारा सेंड मायर अभिक्रिया द्वारा हेलो एरीन बनाई जाती है हेलो एलकेन क्यों नहीं ध्यान से समझना बच्छो हेलो एलकेन क्यों नहीं तो देखो अगर हमने बेंजीन डाइजोनियम क्लोरेड लिया है ना तो हेलो एरीन बनेगी अगर हम इसकी जगए अलकेन डाइजोनियम क्लोरेड ले ले लिया है तो इससे बनेगा हेलो एलकेन जबकि अगर हम ये डाइजोनियम लवण ले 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 तो इससे बनेगा हेलो एरीन ठीक है बच्छो अब देखो डाइजोनियम लवण बिलकुल भी स्थाई नहीं होता है ठीक है ना डाई एजोनियम लवण बिल्कुल भी स्थाई नहीं होता है क्योंकि इसमें दुनिया का सबसे बड़ा अवसिष्ट समुव लगा हुआ है लीविंग ग्रूप लगा हुआ है कहने गा मतलब देखो यहाँ पर नाईट्रोजन की विजुरेटा कार बंचे जादा है तो नाईट्रोजन बंद के इलेक्ट्रोनों को अपनी और खिंचेगा और एन्टू बाहर हो जाएगे ना नाईट्रोजन गेस निकल गई तो डाईएजोनियम लवण स्थाई नहीं होता है आगे नाबा समझ में अगर डाईएजोनियम लवण स्थाई नहीं है तो फिर आगे अभी ग्रिया कैसे होगी क्योंकि जो स्थाई नहीं होता ना अपनी के मिस्ट्री में वो बनता ही नहीं है ठीक है ना अब देखो अगर मैं इस डाइजोनियम लाउन को इसकी तुलना में मैं स्थाई कर दूँ इसका मतलब ये इससे ज़्यादा स्थाई हो गया अभी मैं बताओंगा कैसे होगा ये ज़्यादा स्थाई हो गया इसका मतलब ये रियक्शन कर सकता है ठीक है ना बच्चो कि इसे मैं थोड़े समय के लिए स्थाई कर दूँगा और उतने समय में ये अबिक्रिया करके हैलो एरिन बना लेगा लेकिन ये है तो आपको पता चल गया कि बिल्कुल भी स्थाई नहीं है अगर ये स्थाई नहीं है तो हैलो एलकेन नहीं बनेगा अब बच्चो देखो ये है कैसे स्थाई है वो देखो ठीक है बच्चो कि एलकिल डाइजोनियम लवार्ण स्थाई नहीं होता है इसलिए हैलो एलकेन नहीं बनता है जबकि यह भी कम इस्थाई होता है लेकि यह थोड़ा इसमे ना अनुनाद द्वारा हम थोड़ा स्थाई तो ले आएंगे कहने का मतलब यह थोड़े समय के लिए स्थाई है और यह विकरिया कर लेगा अब बच्चो यह कैसे स्थाई हो देखो, ध्यान से समझना तो आपने 11 की जनरल और्गिनी केमिस्ट्री सामाने कारवने की रसायन में अनुनाद परवाव सीख रखा है ना तो वो वहाँ पर काम आएगा क्योंकि योगिक के स्थाई तो इमें सबसे बड़ा योगदान किसका होता है अनुनाद परवाव का होता है बच्चो तो देखो यह हमारा डाई एजोनियम लवन हो गया बेंजिन डाई एजोनियम ठीक ना अब इसको स्थाई करते हैं तो बच्चो इसमें होगा माइनस आर परवाव ठीक ना तो देखो यहाँ पर अनुनाद परवाव में क्या होता है कि πाई毁क्त्रों न वो जाते एक जगह से दूसरी जगह पर πाई prototypes का ऐस्थानी करन होता है तो जहाँ पर double bond है वहाँ पर एक सिग्मा और एक product होता है तो यहाँ पर देखो double bond है तो इसमें से पाई बंद के अलेक्त्रों यहाँ पर आ जाएंगे ठीक ना तो देखो यह 11th का टोपिक है इसलिए पूरा explain नहीं करूँगा ठीक ना आप जनरल औरगनी chemistry में इसे पढ़ लेना ठीक है बच्छो तो देखो यहाँ पर अगर पाई बॉंड के इलेक्ट्रोन यहाँ पर आएंगे तो क्या होगा देखो द्यान से समझना तो देखो एक बंद के इलेक्ट्रोन यहाँ पर आगे है तो यहाँ तो बन गया डबल बॉंड है अब बच्छो यहाँ पर इस बंद में एक इलेक्ट्रोन इस कारबन ने दे रखा था और एक इलेक्ट्रोन इस कारबन ने दे रखा था जब यहाँ पर बंद बनेगा ना तो इसका इलेक्ट्रो रहेगा लेकिन यहाँ पर कमी हो गई तो यहाँ पर आएगा पलस क्या पलस अब थीक है, अब देखो उसे नाइट्रोजन हाना कभी भी पांच बंध नहीं बना सकता क्योंकि यहाँ पर बंध बंध बनती ही नाइट्रोजन के कितने बंद हो गए पांच बंद हो गए और नाइट्रोजन कभी भी पांच बंद नहीं बना सकता क्यों नहीं बना सकता नाइट्रोजन का परमानों करमान कितना होता है साथ होता है ना तो देखो 1S2, 2S2 और 2P3 तो ये तो अंदर वाली सेल है पूरी बढ़गई अब देखो बाहरी कक्सा यह है न कितने कक्सक होते है एक P उपकोस में कितने कक्सक होते है तीन ककसक होते हैं अब आपको पता है कि बंद कैसे बनते हैं ककस को कहती हुए अपन से तो जितने ककसक उतने बंद मना सकता है अब नाइट्रोजन के पास बाहर ककसक की चार है तो बताओ पांच बंद कैसे बनाएगा इसलिए नाइट्रोजन 5 बंद नहीं बना सकता इसलिए तो क्यों सुनाता है कि PCL5 बनता है जब कि NCL5 नहीं बनता क्योंकि नाइट्रोजन 5 बंद बनाई नहीं सकता उसके पास D-कक्षक अनुपस्तित बंोते हैं तो तो द्यार रखना तो ऐसी बाते हैं हमारी ब्लोग के में स्ट्री में आती है न तो देखो नाइट्रोजन पांस बना नहीं सकता है इसलिए इस एक बंद के इलेक्ट्रो नाइट्रोजन आगे शिप्ट कर देगा ठीक है तो यहाँ पर माइनस सार्ज आ गया तो फटा फट देखो अनुवादी स फटा बन गया प्लस आपका यहाँ पर आ गया और यह बॉंडर जाएगा ठीक है यह और रही र seminar आगया ईसा का अश्वाद आ उखिए वट्वttर नह यहां पर आएगा न थो यह तो यह वाला बौन यहाँ पर आएगा तो ये इलेक्ट्रोन वापिस बूर्ण मना लेगी ठीक है तो अनुनाद प्रवाग है वो इलेउंत की जनल औरगनी के विस्ट्री में आता है ठीक है ना और जिस योगिक में अनुनाद होता है वो क्या होता है स्थाई होता है आगे बाद समझरेगे जिस योगिक में अनुनाद होता है वो स्थाई होता है अब बच्चो दिखो यहांपर इस नाइट्रोजन के पास بھی तो प्लस होगा क्योँ? क्योंकि अगर इलेक्ट्रोन आये हैं तो यहांपर से गए भी हैं ना तो यहाँ पर इस नाइट्रोदूं के पास प्लस होगा, ठीक है ना, यहाँ पर, तो बच्चों आगई बात समझ में, तो अनुनाद द्वारा बेंजीन डाई एजोनियम लवन तो स्थाई हो जाता है, लेकिन एलकिल डाई एजोनियम लवन स्थाई नहीं होता है, इसलिए हैलो एलकिन हम नहीं बना सकते हैं, हम केवल इस अभीक्रिया द्वारा हैलो एरीन ही बना सकते हैं, ठीक है, अब बच्चों हम अभीक्रिया पढ़ते हैं, तो अभीक्रिया और इसकी क्रिया विदी पूरी करते हैं, द्यान से समझना, तो देखो, यह जो डाइजोनियम लवण ना वो इस्थाई नहीं है इसलिए हम डाइरेक्ट इसे स्टोर करके तो इसका बंडारान तो कर नहीं सकते इसे तो तुरंट बनाना ही पड़ता है तो डाइजोनियम लवण हम किस से बनाते हैं एनिलीन सी किस से بناते हैं बच्छो एनिलीन तो ये है एनिलीन एनिलीन का मतलब ये प्राथमिक अरॉमेटिक एमीन है ये अब ये समझो क्या होती हैं देखो अमोनिया से अगर हम एक हईडरोजन हटा ले अमोनिया से एक हाइडोजन हटा ले और कोई एलकिल या फिर एरिल समुए जोड़ देना तो प्राथमिक एमिन बनती है अगर हमने एरिल समुए जोड़ दिया रिंग जोड़ दी तो प्राथमिक एरोमेटिक एमिन बनती है और एलकिल समुए जोड़ दिया ना तो प्रात्मिक एलिफेटिक एमिन बनती है अगर हम अमोनिया से दो हाइड्रोजन हटा ले और दो एलकिल समुए लगा दे ना या फिर एरिल समुए लगा दे तो हमारे पास द्वित्यक एमिन बनती है क्या बनती है द्वित्यक एमिन ये प्रात्मिक है अगर दोनों एरिल समुव है ना तो द्वित्यक एरोमेटिक एमिन और अगर एलकिल समुव है तो द्वित्यक एलिफेटिक एमिन ऐसी अगर अमोनिया से हम तिनों हाइड्रोजर हटा ले और तीन एलकिल या एरिल समुव और HCl, अब बचो ये लेते क्यों है, क्योंकि सोडियम नाइट्राइट और HCl मिलकर गया न, क्या बनाते है, देखो NACL बाहर HNO2 बन गया, क्या बन गया, HNO2 और NACL बाहर हो गया, तो हम ये दोनों इस HNO2 यानि कि इसका नाम है नाइट्रस अमल, क्या नाम है, नाइट्रस अमल, तो हम ये दोनों इसके लिए लेते हैं, अब देखो इसको हम डायरेक्ट डाल नहीं सकते हैं, क्योंकि यह कमस्थाई है, डायरेक्ट इसको नहीं लिया जाता है, हम इन दोनों क नहीं है लेकिन हमें ये दोनों लेने पड़ते हैं क्यों लेने पड़ते हैं क्योंकि नाइट्रस अमल है ना नमी के साथ अभिग्रिया कर लेता है कहने का मतलब जलवास्प के साथ अभिग्रिया कर सकता है ये इस्थाई नहीं होता है ठीक है तो इसलिए हम क्या लेते हैं एन हम लेंगे क्यूप्रस हैलाइट CUCL और साथ में हमने HCL तो ले ही रखा है लेकिन हमें दिखाने की ज़रूरत होती है HCL तो हमारे पास देखो कलोरो बैंजीन या पर बन जाएगी ठीक है न बच्चो कलोरो बैंजीन बन गई और ENTUGES बाहर निका जाएगी तो यह हमारे पास यह अपना है Benzene Diazonium Cloride Benzene Diazonium Cloride Cloride और यह हमारे पास कलोरो बैंजीन बन गई कलोरो बैंजीन ठीक है बच्चो तो यह तो ओ गई है बिगरिया अब बच्चो इसके हम करते है क्रिया भी दी इस क्रियाविदी को आप ध्यान से समझना तो क्रियाविदी में फर्स्ट तो यही हो गया ना कि NaNo2 और HCl हमने ले रखा है तो हमारे पास HNO2 बनेगा नाइटर सम्मल और साथ में NaCl तो इसको दिखाने की जरुत नहीं है ठीक है बच्चो अब देखो यह HNO2 क्या करेगा HNO2 को हम ऐसे लिख सकते है देखो ऐसे लिख सकते है और यह है HCl के साथ अभी गरिया करेगा क्योंकि देखो हमने HCl तो ले ही रखा है ठीक है पहले HCl इसके साथ ही बना देगा अब ये H0-2 दुबारा HCL के साथ बिगरिया करेगा अब बच्छो ये दुबारा कैसे करेगा आपको बता है कि HCL अमल है और वो देगा H+, क्या देगा H+, ओक्सिजन के पास होते हैं लोन पेर ठीक है ना बच्छो तो देखो वैसे तो मैं डायरेक्ट लिखूंगा आगे अब ये रियक्शन होगी कैसे वो पहले समझ लो तो ओक्सिजन के पास लोन पेर होते हैं तो वो इसको डोनेट करेंगे देंगे तो आपके पास ये स्पेसी बन गई ना कि ओक्सिजन से दो तो जुड़ गए हाईड्रोजन देखो एक हाईड्रोजन तो पहले ही था एक और जुड़ गया और ये नाइट्रोजन और ये डबल गॉन ओ अब ओक्सिजन ने अपने इलेक्टरोन दूसरे को दिये है तो ओक्सिजन की विदूत रिंटा ज्यादा होती है कि नाइट्रोजन की ओक्सिजन की सिंपल सी बात है यहाँ पर इलेक्ट्रोनों की कमी भी ओक्सिजन के पास ही है तो ओक्सिजन क्या करेगा इस बोंड की इलेक्ट्रोन को अपनी और आकरशित कर लेगा और यहाँ से H2O चलता बनेगा और आपके पास बन गया N, डबल वोड ओ और यहाँ पर आ गया प्लस चार्च अब बच्चो इसको हम बोलते हैं नाइट्रो सोनियम आइन नाइट्रो सोनियम नाइट्रो सोनियम आइन ठीका बच्चो अब देखो यह मद्द्यवर्ति की रूप में बनता है तो इसको भी आप स्थाई कर सकते हूं इसमें भी अनुनाद दिखा सकते हो कैसे तो देखो यहाँ पर पलस है ठीका वो नाइट्रो सोनियम के पास एक लोण पेर होता है अब देखो स्थाई करने का मतलब होता है अस्टक पूरा करना तो यहाँ पर नाइट्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रोन है देखो दो तो बॉंड है यानि कि यहाँ पर चार इलेक्ट्रोन हो गए और यह दो छे छहे हैं न को इसका अस्टक पूरा करने के लिए ओक्सिजन अपने इलेक्ट्रोन देगा तो देखो यहांपर क्या होगा ट्रिपल बोन्ड बन जाएगा सुरी है यहांपर ओक्सिजन है और एक लोन पेर दे दिया तो इस पर एक लोन पेर ही बचा और अपने इलेक्ट्रोन दिये है इसलिए आ गया पलस और इस नायट्रोजन के पास एक लॉन पेर अब देखो दोनों के अस्टक पूरे हैं क्या देखो तीन बोंड के छै इलेक्ट्रोन तो दोनों में काउंट होंगे तो छै और दो आठ यानि कि इसका भी पूरा स्टक और छै और दो आठ इसका भी पूरा स्टक यानि कि स्थाई है नाय है तो ओक जन स्थाई बना इसको स्थाई कर सकता है इसका मतलब यह जो मद्यवर्ती बना ना यह स्थाई है और यह आगिया विग्रिया कर सकता है क्योंकि जो स्थाई मद्यवर्ती होता ना वह आगिया विग्रिया करता है तो बचों यहां तक समझ गए होंगे आप अब देखो एनिलीन की बारी आएगी किसकी बारी आएगी एनिलीन की तो देखो चलो यहाँ पर राउंड दिखा देते हैं क्योंकि अंदर वाले बॉंड्स का कोई काम ही नहीं है और यह NH2 यहाँ पर दिखा रहा हूं मैं ठीक है बच्चो और यह N double bond O और यहाँ पर कैसा चार्ज है पलस चार्ज है अब बच्चो इस NITROZEN को इलेक्टरोन की जरुरत है और इसके पास लोन पेर है तो देदेगा ना अपने इलेक्टरोन ध्यान से समझना बच्चो तो यहाँ पर दिखा रहे हो ना चलो यह NITROZEN इससे दो हाइडरोजन जुड़े हुए है दो जुड़े है ना एक इसने NITROZEN के साथ बॉंडिंग कर ली और इसके साथ है double bond O इस NITROZEN ने अपने इलेक्टरोन दिये है तो कैसा चार्ज आएगा पलस चार्ज आएगा ठीक है बच्चो अब बताओ NITROZEN पावरफल की हाइडरोजन पावरफल NITROZEN पावरफल तो बॉंड के इलेक्टरोनों को NITROZEN क्या करेगा अपनी और आकरशित करेगा तो देखो दो तिन स्टेप बने की मैं एक में करवा रहा हूँ अब क्या होगा देखो NITROZEN क्या करेगा बॉंड के इलेक्टरोनों को अपनी और आकरशित करेगा तो हाइडरोजन पर प्लस सार्ज आजाएगा और यहाँ पर क्या बनेगा यहाँ पर क्या बनेगा लोन पेर अब यहाँ पर आएगा और यह यहां पर जाएगा, तो इस पर माइनस सार्ज बने गा तो माइनस के साथ हाइडरोजन अटेच हो जाएगा, तो बच्चो इस से अच्छा हम इसको एक स्टेप में कर लेते हैं कैसे करोगे देखो, कि इस नाइटरोजन पर खाब पोजिटीव चार जाए और यह बॉंड है अब अगर यह बॉंड हैं यह एक तो को नाय पर बॉंड बनाएंगे तो यह फ्लस बाहर निकल गया थे यह बॉंड हो.. पर माइनस और इस हाईडॉजन प्लस तो यह हाँ सुच लिखिए रहाँ जरा तो आपके पास यह बन गया देखो बच्चोह यह बन गया धीयां आप इस नार्चाइव प्लस अगर यह दो, यहाँ पर bond बनाएंगे तो H प्लस दुबारा निकल गया न जैसे यहाँ पर निकला था तो यह OH बाहर हो जाएगा यानि कि आपका H2O क्या हुआ निकल गया और आपके पास क्या बन गया ध्यान देना बच्चो आपके पास देखो यहाँ पर N ट्रिपल बॉर्ण एन और इस पर प्लस तो अपना बेंजिन डाई एजोनियम बन गया बस लाउन लगाना बाकी है और H2 यहाँ से बाहर निकल गया अब बच्चो देखो यहाँ पर आपने CL को काम में नहीं लिया था ना केवल H2 को काम में लिया था ना अब वो CL माइनस जो है इसके साथ मिलकर के बेंजिन डाई एजोनियम लाण की फॉर्मेशन कर देगा ठीक है तो बच्चो यह हो गए एक क्रियाविदी ठीक है अब इसकी हम 3-4 अभी क्रियाए करेंगे यह क्रियाविदी कंप्लीट हो गई है तो फटा फटा आप स्क्रिन सोट ले लो और इसको आप खुद एक बार प्रेक्टिस करना ताकि यह पूरी की पूरी आपके तयार हो जाए तो फटा फट स्क्रिन सोट लो आगे हम इसकी अभी ग्रियाए करते हैं तो बचो अब देखो डाई एजोनियम लवन से अलग अलग हैलाइड बनाते हैं तो यह तो गया अपना बैंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड ठीक है ना तो इससे हैलाइड बनाते हैं अगर हमें क्लोरो बैंजीन बनानी हो तो हम क्या करेंगे CuCl और HCl लेंगे देखो यहाँ पर कई बार है Cu2Cl2 लिखावा भी होता है Cu2Cl2 तो दोनों एक ही बात है CuCl और Cu2Cl2 क्योंकि यहाँ पर भी कोपर का ओक्सिक्रन अंक प्लस एक है और यहाँ पर भी प्लस एक है यानि यह भी क्यूपरस क्लोराइड है और यह भी क्यूपरस क्लोराइड है तो बात यह की है तो इससे देखो आपके पास क्या बनेगी क्लोरोबेंजीन बनेगी क्या बनेगी क्लोरोबेंजीन और साथ में N2 बाहर हो जाएगी अब बच्चों मानलो हमें ब्रोमोबेंजीन बनानी है क्या बनानी है? Bromobenzene तो बच्चो Bromobenzene बनानी के लिए हम क्या करते है? CuCl की जगे CuBr लेंगे और HCl की जगे HBr लेंगे तो यहां से Bromin AID हो जाएगा तो आपके पास Bromobenzene बन जाएगी ठीक है बच्चो? तो यह Bromobenzene और N2 बाहर अब बच्चो देखो आयोडोबenzene बनानी है तो आयोडोबenzene यहां से ऐसे नहीं बनती है तो बच्चो यह ना यही केवल सेंड मायर रियक्शन है ठीक है ना? तो यह क्या है? सेंड मायर अभी ग्रिया अब देखो आयोडोबenzene के लिए हम लेते हैं पोटेशियम आयोडाइट क्या लेते हैं? पोटेशियम आयोडाइट तो यहां से देखो पोटेशियम और के सील बाहर और N2 निकल गी तो आयोडीन बचीना तो आयोडीन इसके साथ एड हो जाएगी तो यह अपनी बन गई आयोडोबenzene ठीक है आयोडोबenzene प्लस N2 प्लस के सील ठीक है यह पोटेशियम और यह कलोराइट पोटेशियम कलोराइट N2 बार और आयोडोबenzene मन गई ठीक है बच्छो अगर हम यह फ्लोरोबenzene बनानी है को इदे को चार हैलाइट होते है कलोराइट, ब्रोमाइट, आयोडाइट और अब फ्लोराइट बनाते है तो हम फ्लोरोबोरिक एसिड लेते है HBF4 HBF4 का नाम है HBF4 का नाम है फ्लोरोबोरिक एसिड फ्लोरो बोरिक अमल ठीक है बच्छो तो यह फ्लोरोबोरिक एसिड है H B F 4 अब देखो इसमें आपको करना क्या है तो बच्चो इसमें आपको देखो इसको डारेक्ट तोड़ देना है कि Acid है H पलस देगा तो H पलस और B F 4 माइनस बन गया ना अब B F 4 माइनस को भी आपको ब्रेक करना है कैसे B F 3 और F माइनस ठीक है ना अब देखो H और आपका ये C L है क्या बाहर H C L बाहर और B F 3 पहले ही बाहर हो गया और साथ में N 2 बाहर हो गई तो ये फ्लोराइड बचाना इसको आप एड़ दो तो Simple Acid ट्रिक आपको याद रखनी है ठीक है बच्चो तो ये आपके पास फ्लोरो बेंजिन बन गई और इस रियक्षन का नाम भी अलग है भी ये याद रखना ये है बाल्ज सीमान अभी करिया बाल्ज सीमान अभी करिया ठीक है बच्चो अगर लेक्चर समझ गए हो तो वीडियो को लाइक कमेंट और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो और अगर चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि वीडियो के लगातार मोटिफिकेशन आपको मिलते रहे